हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का STUDYPET में स्वागत है। आज हम देखेंगे cdp यानी बाल मनोविज्ञान के मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक स्मृति एवं विस्मृति के बारे में, जो CTET, UPTET and supertet and all teachings exam के लिए इम्पॉर्टेंट रहेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे स्मृति के बारे में। पूर्व समय में सीखी हुई बातों को याद रखना ही स्मृति है। ये कथन किसके अनुसार है? ये कथन वुडवर्थ के अनुसार है। पूर्व समय में सीखी हुई बातों को याद रखना ही स्मृति है। कथन किसके अनुसार है? तो वुडवर्थ के अनुसार। स्मृति से तात्पर्य अतीत की घटनाओं की कल्पना करना और स्थिति को पहचान लेना कि यह अतीत के अनुभव है, किसके अनुसार है? ये मैक्यूगल के अनुसार है। नेक्स्ट, संवेदी स्मृति होती है। संवेदी स्मृति चार सेकेंड तक होती है। अल्पकालीन स्मृति कितनी अवधि तक होती है? अल्पकालीन स्मृति जो होती है बीस सेकंड तक होती है। स्मृति की सर्वश्रेष्ठ प्रणाली कौन सी है? स्मृति की सर्वश्रेष्ठ प्रणाली पहचानना होता है। स्मृति पर सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? स्मृति पर सर्वप्रथम प्रयोग एबिंगहॉस ने किया। स्मृति के प्रकार देखते हैं कितने हैं। स्मृति के प्रकार निम्न प्रकार हैं: व्यक्तिगत स्मृति, अव्यक्तिगत स्मृति, तार्किक स्मृति, सच्ची एवं शुद्ध स्मृति, आदत स्मृति, मनोवैज्ञानिक स्मृति, शारीरिक स्मृति, इंद्रिया अनुभव स्मृति, ये सभी स्मृति के प्रकार हैं। स्मृति के चार अंग कौन-कौन से हैं? पहला अंग सीखना, दूसरा धारण करना, तीसरा पुनः स्मरण करना और चौथा पहचान करना है। स्मृति के चार अंग हैं: सीखना, धारण करना, पुनः स्मरण करना और पहचान करना। स्मृति का अंग कौन सा नहीं है? स्मृति का अंग जो चिंतन है वो स्मृति का अंग नहीं है। अच्छी स्मृति की विशेषता कौन-कौन सी है? अच्छी स्मृति की विशेषता शीघ्र अधिगम, शीघ्र स्मरण, शीघ्र पहचान, अनावश्यक बातों की भी स्मृति, ये सभी अच्छी स्मृति की विशेषता है। वास्तविक स्मृति में याद किया जाता है। वास्तविक स्मृति में याद किया जाता है क्रमबद्ध रूप से। पुनः स्मृति में बाधा उत्पन्न करती है भय, चिंता, परेशानी। पुनः स्मृति में बाधा उत्पन्न करती है भय, चिंता, परेशानी। सीखी हुई कोई भी क्रिया मस्तिष्क में जब अंकित हो जाती है उसे क्या कहते हैं? सीखी हुई कोई भी क्रिया मस्तिष्क में जब अंकित हो जाती है उसे क्या कहते हैं? उसे स्मृति चिन्ह कहते हैं। अच्छे स्मृति की सबसे प्रमुख विशेषता कौन सी है? शीघ्र याद होना। अच्छे स्मृति की सबसे प्रमुख विशेषता शीघ्र याद होना होता है। संघनन सिद्धांत किससे संबंधित है? संघनन सिद्धांत स्मृति से संबंधित है। अब देखेंगे हम विस्मृति के महत्वपूर्ण, अब हम देखेंगे विस्मृति के, अब हम देखेंगे विस्मृति के बारे में। भूतकाल की किसी अनुभव को वर्तमान चेतना में लाने की असफलता को विस्मृति कहते हैं। क्या कहते हैं? भूतकाल के किसी अनुभव को वर्तमान चेतना में लाने की असफलता को विस्मृति कहते हैं। विस्मृति दो प्रकार की होती है। पहला सक्रिय विस्मृति, दूसरा निष्क्रिय विस्मृति। विस्मृति दो प्रकार, एक सक्रिय और एक निष्क्रिय होती है। जब व्यक्ति किसी बात को भूलने का प्रयत्न करके उसे भुला देता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे सक्रिय विस्मृति कहते हैं। जब व्यक्ति किसी बात को भूलने का प्रयत्न करके उसे भुला देता है उसे हम सक्रिय विस्मृति कहते हैं। सीखी हुई वस्तु को धारण और पुनः स्मरण करने में असफल होना ही विस्मृति कहलाती है। विस्मृति के कारण कौन-कौन से हैं देखते हैं। मानसिक द्वंद्व, अनाभ्यास का सिद्धांत, मानसिक आघात, दमन सिद्धांत, ये सभी विस्मृति के कारण हैं। जब देखती प्रयास ना करने पर किसी बात को, सॉरी इसमें देखती नहीं व्यक्ति होगा। जब व्यक्ति प्रयास ना करने पर भी किसी बात को स्वयं भूल जाता है उसे क्या कहते हैं? जब व्यक्ति प्रयास ना करने पर भी किसी बात को स्वयं भूल जाता है उसे निष्क्रिय विस्मृति कहते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर।